नमस्कार दोस्तों, अगर आप भारत के इंफ्रास्ट्रक्चर ग्रोथ का फ़ायदा उठाना चाहते हैं तो आप वो कैसे उठा सकते हैं हम इस वीडियो में जानेंगे। जैसे कि आपको किसी टोल प्लाजा बहुत ज़्यादा कमाई करता है, कोई पोर्ट है, कोई एयरपोर्ट है, हाईवेज़ हैं, रिन्यूएबल एनर्जी सोलर पार्क हैं, तो अगर आप उनका फ़ायदा उठाना चाहते हैं, उन चीज़ों में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, तो आप वो आप कैसे कर सकते हैं? वो आप कर सकते हैं invits के ज़रिए। invits होते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट। ये एक म्यूचुअल फंड की तरह होते हैं जिनके ज़रिए बहुत सारे निवेशकों से छोटा छोटा अमाउंट लेके एक बड़ा फंड कलेक्ट किया जाता है और वो भारत के इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्वेस्ट किया जाता है, जैसे कि railways, highways, toll plaza, ports, airports, solar power, transmission, अलग अलग इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्वेस्ट किया जाता है और उससे होने वाली कमाई आपको Dividend के रूप में दी जाती है। तो अब हम जानते हैं कौन-कौन सी कुछ एग्जाम्पल के तौर पे हम कुछ कंपनीज़ यहाँ पे देखते हैं। अब आप यहाँ पे देख रहे हैं I R B InvIT fund, ये एक फ़ंड है, हम इनकी वेबसाइट पे आ चुके हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं इनके पोर्टफोलियोज़ में दो प्रोजेक्ट हैं, ऑनगोइंग और कंप्लीटेड। कंप्लीटेड यहाँ पे दो प्रोजेक्ट कंप्लीट हो चुके हैं, आप यहाँ पे देख रहे हैं, और ऑनगोइंग में यहाँ पे बहुत सारे प्रोजेक्ट हमको देख रहे हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, छः प्रोजेक्ट इनके अभी चल रहे हैं। तो आप इस प्रोजेक्ट्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं और इनसे होने वाली कमाई का फ़ायदा उठा सकते हैं। और दूसरा है यहाँ पर power grid infrastructure investment trust, तो इनके प्रोजेक्ट्स भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। वी एल टी, ये बहुत सारे प्रोजेक्ट हैं इनके। ट्रांसमिशन लिमिटेड जैसे खोल लेते हैं हम, तो ये है इनका वाइजैग ट्रांसमिशन लिमिटेड, तो इस प्रोजेक्ट में आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। अब आपको कहाँ से इन्वेस्ट करना है वो आपको दिखाएंगे और कैसे इनके फाइनेंशियल्स आपको देखने हैं वो भी हम इस वीडियो में जानेंगे। तो फाइनेंशियल देख लेते हैं पहले। सबसे पहले हम यहाँ पे आगे हैं टिकर टेप की वेबसाइट पे, यहाँ पे हम उनके फाइनेंशियल देख सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे फाइव ईयर का चार्ट देख रहे हैं, तो फाइव ईयर में यहाँ पे कुछ भी अच्छे तो नहीं बोलेंगे, बेकार से रिटर्न दिया है, nine point eight six negative यहाँ पे रिटर्न है। लेकिन यही फाइनेंशियल्स आप देखेंगे और नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं डीपीएस, जैसे ईपीएस के नीचे आपको डीपीएस दिख रहा है, Dividend पर share. तो अभी शेयर प्राइस चल रही है लगभग सेवेंटी वन रुपीज़ और अभी इनने Dividend दिया है एट पॉइंट टू वन, और उससे पहले था नाइन रुपीज़, फिर साढ़े आठ रुपये, फिर दस रुपये, फिर साढ़े बारह रुपये, साढ़े दस रुपये। तो यहाँ पे शेयर की ग्रोथ में ज़्यादा, शेयर में ज़्यादा ग्रोथ देखने को हमको नहीं मिलती है, हमको यहाँ पे अर्निंग होती है Dividend से ही। अगर आप कोई दूसरा अगर यहाँ पे पेयर में जाके कंपैरिजन करेंगे तो और भी InvIT हैं यहाँ पे देख रहे हैं आप, सारे InvIT की Dividend यील्ड काफ़ी अच्छी होगी यहाँ पे आप देख रहे हैं। लेकिन हम यहाँ पे जैसे ओपन कर लेते हैं और इसको हमने ओपन कर लिया है और हम इसकी तो यहाँ पे आप देख रहे हैं नेगेटिव 3.8 परसेंट की यहाँ पे ग्रोथ है। तो यहाँ पे शेयर में हमको ज़्यादा ग्रोथ नहीं देखने को मिलेगी। और भी हम कोई InvIT देख लेते हैं यहाँ पे। ये है नेशनल हाईवे इंफ्रास्ट्रक्चर ट्रस्ट। यहाँ पे आप देख रहे हैं फाइव ईयर ग्रोथ सिर्फ बारह परसेंट है। पिछले पाँच सालों में ये बारह परसेंट ही बढ़ा है। लेकिन फाइनेंशियल्स में आप जाके देखेंगे और डिविडेंड पर शेयर देखेंगे तो डीपीएस यहाँ पे काफ़ी अच्छा है। आप देख रहे हैं six point nine four rupees का है, हंड्रेड एक सौ चौदह रुपये की यहाँ पे यूनिट की वैल्यू है ले, और डिविडेंड है यहाँ पे सिक्स पॉइंट नाइन फोर। तो यहाँ पे डिविडेंड के थ्रू ही हमको अच्छी इनकम होती है। अब हम जान लेते हैं आप invits में कैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं। हमने यहाँ पे Zerodha का प्लेटफॉर्म हमारा ओपन कर लिया है। उसके बाद यहाँ पे सर्च बार दिख रहा है, आपको यहाँ पे बस InvIT सर्च करना है। InvIT आप यहाँ पे सर्च करेंगे तो बहुत सारे invits आपको यहाँ पे दिखेंगे। तो इन invits की डिटेल्स आप यहाँ पे देख सकते हैं। प्लेलिस्ट में जैसे हमने सॉरी अपनी वॉच लिस्ट में हमने ऐड कर लिए हैं। उसके बाद यहाँ पे आप डिटेल देख सकते हैं। तो जैसे हम यहाँ पे फंडामेंटल्स आप देख सकते हैं इसके, ये कंपनी के फंडामेंटल्स हैं। तो ऐसे ही आप दूसरे के भी देख सकते हैं। दूसरा InvIT जैसे हम यहाँ पे देख लेते हैं, फंडामेंटल्स में क्लिक करके यहाँ पे हमको फंडामेंटल्स दिख रहे हैं, one month return, one year return, और यहाँ पे डिविडेंड यील्ड इनकी दिख रही है ट्वेल्व पॉइंट सेवन एट। तो यहाँ पे डिविडेंड यील्ड ही काफ़ी अच्छी रहती है, उसी से हमारी इनकम होती है। शेयर प्राइस में ग्रोथ हमको कम देखने को मिलती है। तो बाय में क्लिक करके आप जितनी क्वांटिटीज़ आप बाय करना चाहते हैं यहाँ पर से आप आसानी से invits में इन्वेस्ट कर सकते हैं। और सेल करने के लिए जैसे ही हम शेयर्स सेल करते हैं वैसे ही आप आसानी से बाय और सेल invits कर सकते हैं कोई भी ब्रोकर के प्लेटफॉर्म से। तो वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर करें और ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर करें। और Zerodha का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहाँ से अकाउंट ओपन आप कर सकते हैं। धन्यवाद।